गाइस गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग का टाइम हो रहा है सुबह सुबह हो रही है, साढ़े दस बज रहे हैं और बस मेरे हस्बैंड गए हैं गाड़ी लेके और दोनों बेटियाँ घर पे हैं और मैं सारा काम फ्री करके बस अभी जस्ट खड़ी हुई हूँ। मैंने बोला चलिए वीडियो को एंड कर देती हूँ, नहा ली हूँ, सारा काम फिनिश कर लिया है। वीडियो को मैंने बोला एंड कर देती हूँ, कब जाएगी पता नहीं, कब एडिट हो कब जाएगी। और और क्या बहुत ज़्यादा ठंड हो रही है और बहुत हवा चल रही है, बहुत ज़्यादा गाँव में बहुत बारिश हुई है। और प्लीज़ फ्रेंड लोग ऐसा मत कीजिए, वीडियो पे आके कमेंट मत कीजिए, मैं आपको करूँ आप मुझे कीजिए, ये गलत है। और इस लास्ट में नई साल में इतने सारे यूट्यूब रूल्स निकाल रहा है, ऐसे मत कीजिए, मैं आपको करूँ आप मुझे। और वीडियो पे आप पूरा का पूरा लिख देते हो कि आप मुझे करो मैं आपको करूँ, ऐसा मत कीजिए। कितने पता है पहले अब अभी मैंने दो बहुत सारे लोगों को देखा है, पहले इकट्ठे कर लेते हैं फिर वीडियो अपलोड करते हैं। पता है मेरे चैनल को कितना टाइम हुआ, अब जाके इतने मेरे हुए हैं सब्सक्राइबर। और आप लोग पहले इकट्ठे करते हो फिर वीडियो को अपलोड करते हो। मैंने आज बहुत लोगों को देखा है तो पहले तभी उनका जल्दी से वॉच टाइम कंप्लीट हो जाता है कि पहले वो इकट्ठे कर लेंगे, सारा कंप्लीट कर लेंगे तब वीडियो अपलोड करेंगे। तो ऐसा कुछ नहीं, वीडियो वो यूट्यूब के बहुत सारे रूल्स आ रहे हैं तो सारी करे धरे पे पानी फिर जाएगा। और ऐसे मत कीजिए, वीडियो पे आके कमेंट मत कीजिए, मैं आपको करूँ आप मुझे करिए, ये गलत है। टाइम लगेगा, मेहनत मेहनत है, मुझे पता है टाइम लगेगा, पर मेहनत भी रंग लाएगी। ऐसा मत करो, वीडियो पे आके कमेंट मत करो कि आप मुझे करो मैं आपको करूँ, ये गलत है, प्लीज़ ऐसा मत कीजिए। किसी भी वीडियो पे, किसी के भी चैनल पे ऐसा कमेंट मत करिए, बहुत ख़तरनाक, बहुत वो हो सकता है गाइस, सारे की तरह पानी चला जाए, इतनी मेहनत की है सारी बर्बाद हो जाएगी। पता है मोनेटाइजेशन में कितनी दिक्कत होगी, ऐसे मत करो, सब समझते हैं, कोई वो नहीं आप मुझे करो मैं आपको करूँ, ऐसे भी मत करो ऐसे। और आप पूरा का पूरा लिख देते हो, ये भी नहीं शॉर्ट फॉर्म में पूरा का पूरा लिख देते हो, ऐसे मत लिखो। कितने सारे यूट्यूब रूल्स निकाल रहा है बहुत, और अभी आप लोगों के सामने ही, आप लोग मुझसे ज़्यादा जानते हो कितने सारे रूल। हाँ टाइम लगेगा आप लोगों को ग्रो करने पर, कोई नहीं, मैं भी तो, हम लोग सभी लोग कितना मेहनत कर रहे हैं, बहुत ग्रो कर रहे हैं कर रहे हैं। देखो कितना टाइम हो गया मुझे, पाँचवा छठा महीना चल रहा है, तो मेहनत ही कर रहे हैं ना, तो मेहनत करो, मेहनत का फल ज़रूर मिलेगा। तो प्लीज़ गाइस आज से मैं किसी भी वीडियो पे ऐसे कमेंट मत कीजिए, किसी के भी चैनल, मेरे ही नहीं किसी के भी, और कोई आपको करे तो आप भी उसे समझाइए। तो चलिए बातें हो गई हैं, बातें ख़त्म नहीं होंगी, बातें बहुत ज़्यादा। मैंने आने का टेढ़ी मांग और सिंदूर भराया, बस यही था और कुछ नहीं था। और मैं देखिए आज मैंने एक, हमारे पास में आंटी रहती है, वह ऐसे खाना बनाती तो मैंने भी बस ट्राई किया, तो मैंने बोला आप लोगों के साथ शेयर कर लूँ। एक साथ मैंने बहुत सारा <laughs> खाना बनाया, तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को अच्छा लगे, और अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब, और कोई सजेशन हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। और वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा प्लीज़, जिससे मेरा थोड़ी सी मदद हो सके। चलिए वीडियो को करती हूँ एंड, क्योंकि वीडियो बातें नहीं होंगी कभी ख़त्म और वीडियो हो जाएगा बहुत बड़ा। तो चलिए टेक केयर, अपना ध्यान रखिए और ऐसी सर्दी में बच्चों का खास करके ध्यान रखिए। फ़िलहाल हमारे यहाँ तो धूप निकल आई है, अब मेरे चेहरे पे देख सकते हैं क्योंकि गेट खुला हुआ है तो धूप निकल आई है। और बस जा रही हूँ मैं छत पे, छत पे जाके थोड़े से कपड़े वपड़े पलटूँगी बस ये। ओके बाय, टेक केयर। बातें नहीं ख़त्म होंगी, मैं बोल रही हूँ। Okay bye.
तो आप लोगों से बातें ख़त्म हो गई हैं। तो ये देखिए मैं एक साथ बना रही हूँ इतना सारा खाना एक कुकर में। ये मैंने ले ली है दाल, दाल में डालूँगी पानी और इसी में आलू उबालूँगी, दाल उबालूँगी, टमाटर उबालूँगी, चार पांच चीज़ें एक साथ करूँगी मैं। और ये आलू मैंने बहुत अच्छे से धो लिए क्योंकि ये दाल में डालने वाली हूँ। और बहुत ए, एक आसान तरीका है, जब भी जल्दबाजी हो तो आप इस तरह से खाना बना सकते हैं। मुझे अप थोड़े से ही चावल बनाने अपने लिए ही बस, तो मेरा हो जाएगा एक जनों का। तो इस तरह से ही कटोरी रखनी है, फिर इसमें आलू डालने हैं, ध्यान से रखनी है जो कि ये डूबे ना और पानी बाद में भी हम दाल में डाल लेंगे। तो ये देखिए इसमें ये रख दिए आलू और ये देख सकते हैं आप लोग, ज़्यादा कुकर नहीं करूँ क्योंकि, और ये दाल के ऊपर चावल के ऊपर रख दूँगी टमाटर, इसकी बनानी है मुझे चटनी। और ये देखिए आप लोगों को फिर से मैं दिखा देती हूँ, इसमें बहुत सारे आलू डाले मैंने, चार पांच आलू डाले हैं, इसका बनाऊँगी। आज बिहारी खाना बना रही हूँ, हमारे पास में बिहारी आंटी रहती हैं, वो ऐसे बनाती हैं, तो आज मैं भी आप लोगों के साथ बना रही हूँ, तो वही बना रही हूँ। दाल चावल रोटी और चोखा थोड़ा सा बना रही हूँ और बहुत जल्दी बनता है, बहुत यम्मी बनता है। उम्मीद करती हूँ आपको ये अच्छा लगेगा। तो इसे बंद कर देती हूँ और ये वाली दाल है, आप लोग देख लीजिए। और बस इसे, और बच्चों के पीछे आवाज़ आ रही होगी, बहुत सारे बच्चे हमारे मकान में, बहुत सारे बच्चे। तो इसे कुकर को कर दूँगी बंद और इसे रख दूँगी उबलने के लिए। और ये बहुत जल्दी बन जाती है, एक सीटी में ही बन जाएगी हमारी दाल। और गैस जला के रख देती हूँ और मिलते हैं पाँच दस मिनट के बाद मिलेंगे। ये देखिए गैस पाँच मिनट में ही दाल हमारी बन के तैयार हो जाएगी। बस ये कुकर बंद कर दिया, बहुत जल्दी बनती है, बहुत जल्दी। तो ये देखिए हमारी दाल और चावल और आलू बन गए। बस इसमें टमाटर आपको दिखा देती हूँ, टमाटर की चटनी बनानी है। और चावल भी देखिए कुछ भी वो नहीं है, कटोरी में कैसे भर गए हैं ये देखिए। और आलू भी हमारे सब अलग बनी हुई चीज़ अलग दिख जाती है। और चावल निकालेंगे थोड़े सावधानी से, चिमटे से निकालेंगे, हाथ जल जाएगा क्योंकि गर्म होंगे। और दाल में बस हमें पानी डालना होगा और कुछ नहीं। ये देखिए हमारे चावल थोड़े से भी गंदे नहीं हुए हैं, दाल आल कुछ नहीं लगी। ये देखिए बनी हुई चीज़ अलग दिख रही है कुछ, देखिए कितने अच्छे से बन गया ये देखिए। और अभी आलू भी आपको दिखा दूंगी, तो एक साथ बनाइए चार पाँच। बस दाल में हमें थोड़ा सा पानी डालना है क्योंकि दाल में पानी कम डाला था क्योंकि ऊपर आ जाती इसलिए। और मैं अभी आपको आलू भी दिखा देती हूँ। ये देखिए हमारे आलू, ये देखिए। और ये वैसी वाली दाल थी, ये देखिए हमारे आलू एकदम बन के उबल चुके हैं और दाल में हम पानी डाल के बस रखना है और हो गया हमारा। तो इस तरह से बनाई, बहुत जल्दी बनता है, बहुत। ये देखिए हमने दाल में पानी और टमाटर बस डाले हैं और मैं टमाटर पहले ही डाल लेती हूँ तो बस पानी डाला और कुछ नहीं डाला और इन आलूओं को छील लेती हूँ बस। ये देखिए इनको छीलना है और कुछ नहीं करना, दाल को रख देती हूँ साइड से और इनको छील लेती हूँ और फिर उधर दाल का तड़का भी लगने लगने के लिए मैंने तैयार रख दिया। ये देखिए और इधर मैं अपने आलू टमाटर ये सब छील लूँगी, इसकी चटनी बनानी है जैसा कि मतलब मैंने बताया। और ये ये ऊपर का हटा दूँगी इसकी क्योंकि इससे पेट में पथरी वगैरह हो जाती है, ये सब नहीं खाती। ये देखिए ये हटा दूँगी मैं और इसे चम्मच से खूंद देंगे और इसमें नमक मिर्ची डाल के बहुत अच्छी बनती है, बहुत ज़्यादा। और आलू का मैं चोखा बनाने वाली हूँ, बोल रही हूँ बिहारी में जैसे बनता है वैसे आलू अभी गर्म है, बाद में करूँ। ये देखिए इसमें डाला प्याज, ये सब डाला है और ऐसे बहुत जल्दी खाना बनता है, बहुत जल्दी। आप लोग एक बार ट्राई कीजिए। देखिए हमारा मसाला भुन चुका है और इसमें धनिया डाल दी। ये देखिए कोई भी आ जा फटाफट से खाना बन के तैयार है। और उधर बनाऊंगी चोखा वगैरह और थोड़ी सी रोटियां सेकूंगी मेरे हस्बैंड के लिए। और ये आलू मैंने छील लिए हैं और इसमें टमाटर और ये ऐसे करके चटनी बना लूँगी। इसमें नमक मिर्च डाल के बहुत यम्मी बनती है, बहुत ज़्यादा यम्मी बनती है। तो बस खाना था मेरा फटाफट से बन गया, आप लोग देख सकते हैं। और ये देखिए ये मेरी है चटनी आपके सामने और ये चावल है कटोरी में ले ली और ये चोखा है और रोटियां मैंने पहले ही बना ली हैं, वीडियो ज़्यादा बड़ा हो जाता है इसलिए। ये देखिए तो थोड़ा चोखा रखूँगी, सब कुछ थोड़ा थोड़ा लूँगी, भरी हुई थाली। ये देखिए इसमें प्याज हरी मिर्ची ये सब मिलाया है मैंने और कुछ नहीं मिलाया है। और ले लेती हूँ रोटियाँ। और ये कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। एक साथ इतना खाना और हाथ में मोबाइल ले रखी हूँ इसलिए कमरा इधर उधर भाग रहा होगा। और ये है मेरी यम्मी सी दाल, कुछ भी बनाना जल्दी से जल्दी से बनाना। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को अच्छी लगी। और मैं हल्दी नहीं डालती हूँ इस वाली दाल में, तो आप लोग बोले हल्दी नहीं डाली, मैं हल्दी नहीं डालती उस वाली दाल में और बहुत यम्मी बनाता, बहुत बहुत टेस्टी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिए। और बाय, टेक केयर। वीडियो अच्छी लगी।